जाओ इसका और एक पिछला वाला किया दो इंक्रीज वस प्लस टू प्लस टू अवरी तैम पूर बढ़ा फिर रेट बढ़ा शिक्स बढ़ा फिर एट बढ़ा सो वह एक्पोनेशली इंक्रीज नहीं कर रहा है यह सिंपल वाल्यू से बेस्ट है या फिर तुम ग्राफिकली भी कर सकता हूँ इन्हेक्वालिटी है यह त्राइट प्रूव दौप्शन रॉंग सब्सक्राइब प्रूव दिस ऑप्शन रॉंग मैनस एक्स ग्रेटर थे न तो यह जो एट X का वाल्यू 4 ले लता है minus 4 greater than y का वाल्यू minus 100 ले लता है so can I disprove this option yes we answer the as a greater than minus 1 sorry greater than minus 1 why is greater than minus 1 so how do we disprove this what values will disprove this option an option which we can't disprove is will be correct answer it is true or I guess you value को यह हमेशा नेगटिव रहेगा ठीक है और इसका लोइस्ट वैल्यू कि यह वाई का जो वाल्यू माइनस वन से उपर है जीरो के उपर चले जाओगे तो यह पॉजिटिव हो जाएगा जीरो पे जीरो दे रहा है यह नेगटिव ही देगा इसको माइनस तू से नहीं ले जा सकते हो माइनस टू से ओपर ही है और माइनस एक्स जो होगा beating वाल्यू है 2 2.01 2.0 तो इसका lowest value इसका जो starting value Yagis value minus 2 over minus 2.002 to allowed me So minus 2.001 स्का starting value So this is something you cannot create cannot reject कि यह थोट आज तो भी नॉट की वन वाल्यू जिस पर अप्रूव हो गया यह थोट इसकी कोई ऐसा वाल्यू मिल जाए जिस पर रिजेक्ट हो जाए गया कि अब कॉस ऐसे तो इसमें भी यू कन फाइंड वाल्यू जहां पर इस प्रूफ मायनस एस ग्रेटर दन 2y हो सकता है कि नहीं कि तो एसको मैनस टू लेलो लेलो मैनस टू पॉइंट 012 अब अब नहीं होगा नहीं होगा इसका लोइस्ट वैल्यू मैनस टू है यह ले सकता है ना यह ले सकता है ना तू अलाओट नहीं है लेकिन यह तो ले सकता है क्यों ले सकता है यह का वाल्यू मैनस वन से ग्रेटर है तो मैनस वन से ग्रेटर है तो मैनस पॉइंट नाइन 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 ले सकना है कि नहीं का वाल्यू minus 0.9999 099 minus 09999 2 that two times your gonna reject minus 2.1 is greater than minus 2.01 is greater than minus 1.99 reject ho rhraya कि ले आफ बिखेक्ट निक निर डिकेस्ट नियुक्त फिरी गिस्टेट न लिजेट नियुक्त जिस पिंदेट वालुड वालु जिस पिर्ट घस एक तव डित पिट वालुड़ियू पिस पिए X को 100 ले ले लेते हैं, Y को 0.99, minus 0.99 ले ले लेते हैं, यह Y greater than minus 1 है ना? X को, X को 10,000 ले लो, X, Y, less than minus 2, greater than minus 2. Sometimes in these questions, it might be a good idea not just to do it numerically, but also think on the number line for both. X is greater than 2, 2 से आगे X, Y is greater than minus 1, minus 1 के आगे X, Y. तो जब हम पहला option देखते हैं, यहाँ पर, X, Y greater than minus 2, मेरे को X into Y को minus 2 से बड़ा बराना है. बड़ा होगा तो यह answer से होगा, हमेशा अगर minus 2 से. तो मेरे को एक case ऐसा खोजना है, जहाँ पर X, Y minus 2 से छोटा है. यहाँ मैनस 2 के बराबर है, तो चैना आ टेक X as 100 and Y as minus 0.1. X, Y कितना बनेगा? 100 into minus 0.1, कितना बनेगा? Are these values okay in the range? X का रेंज में है, Y का रेंज में है. Product, 100 into minus 0.1 is how much? Minus 10, minus 10 greater than minus 2. Not satisfied. So this option is rejected. Because we can find a value which rejects this option. That's the approach. And number line पर करने से बहुत क्लियर हो जाता है. ऐसलिए, inequality और questions को हमेशा number line पर solve करना चाहिए. Let's try the second one. X, Y less than minus 2. यह तो बहुत असानी से बन सकता है. That's, you have to have the gut feel कि what value you need. वो gut feel build करना पड़ेगा. induction-based solving है. You have to have the gut feel. X square greater than X. कब होता है, कब नहीं होता है. X greater than X square, कब होता है, कब नहीं होता है. यह सब तुमको range of values पता रहना चाहिए. That was the gut feel that told me on the first question we did today, जो कल फसे थे, value-based. कि 0.1, 0.2, 0.3 पे क्या हो रहा है? कहां पर check करना चाहिए इसको? So you have to be able to look at the function and decide कि what values will work. तो अब मेरे को क्या करना है इसमें? Second value, X, Y less than minus 2. Is it possible to do that? I want to reject this option. अगर मैं नहीं बना पाँँगा, तो वांसर हो जाएका. So can I reject X, Y less than minus 2? So I need a value for X, Y greater than minus 2. X, 100, Y, 20. बहुत असान है यह. यह रिजट हो गया. X into Y can be positive. बहुत असान ही से. यह रिजट हो गया. So now, we are left with between these two. अजोनों में सेमी चीज़ है, just the inequality sign is changing. Minus X greater than 2Y or minus X less than 2Y. So if I think इस पर ग्राफिकली भी सोचू. X का रेंज 2 से start हो रहा है. So minus X का रेंज. Minus 2 से इदर जाएगा. Minus 2 पे नहीं रहाएगा. Minus 2 पे blank है, तो minus 2 भी blank है. And Y का रेंज, minus 1 से start हो रहा है. Right में. So 2Y का रेंज, minus 2 से start होगा. Aar minus 2 पे मीट नहीं करने वाले हैं. So minus X will always be smaller than 2Y. So this is a minus X is always smaller than 2Y. So this is a more efficient and cleaner solution. If you are looking on the number line and you are utilizing your graphical knowledge. Y का रेंज रेंज 2 से start हो रहा है. So 2Y का रेंज रेंज रहा है. So तुमारा minus 2Y का रेंज यहां पे है with this point not included. दो बढ़ा है कि चोटा है तो इस पॉंट पर आगे जहां पर वो दोनों रिजट हो गया तो अब तुमको सिर्फ मैंनस एक वाल्यू का वाल्यू का रिलेशन्शिप चाहिए इस पॉंट बेकॉस बूतिन इस तो आगे वाल्यू आः रिलू आण यह जो है इस दो कर दो कि फॉंट एक जो है माने से मैंनस त्रींट पीक है एंड टूबाई जो है दो देरो हो हो जाएगो minus x minus x will be minus 3 and 2y will be 0 which is smaller minus x is smaller so when i got this i have disproved this automatically i found a value at which this gets disproved this group here disprove okay 18 no disprove okay you answer